दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक एक्सप्रेस ट्रेन की कीमत कितनी होती है? आप जिस ट्रेन में ट्रैवल करते हैं उसका प्राइस कितना होता है? पूरी ट्रेन को 3 हिस्सों में बांटा गया है। पहला इंजन जिसे लोकोमोटिव कहते हैं, दूसरा कोचेस और तीसरा पेंट्री कार। बात करें लोकोमोटिव की तो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव की कीमत करीब 13 से 15 करोड़ के करीब बनती है और इंजन के अलग अलग मॉडल के हिसाब से इनकी कीमत ऊपर नीचे होती रहती है। अब बात करें कोचेस की तो जनरल कोचेस के करीब 4 डिब्बे रहते हैं जिनकी कुल कीमत 7 करोड़ से 8 करोड़ के बीच रहती है और स्लीपर कोच के 8 डिब्बे रहते हैं जिनकी कुल कीमत करीब 14 से 15 करोड़ के बीच रहती है और थर्ड एसी कोच के 6 डिब्बे रहते हैं जिनकी कीमत 15 से 16 करोड़ रुपए बनते हैं और फर्स्ट एसी टायर और सेकंड एसी टायर में 3 से 4 करोड़ रुपए लगते हैं। इन सब के अलावा ट्रेन में एक पेंट्री कार भी होती है जिसकी कीमत 2.5 करोड़ रुपए तक होती है। इन सब की कुल कीमत करीब 55 से 60 करोड़ रुपए तक बनते हैं। वीडियो जरा भी पसंद आई हो तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।